राम राम भाई सारा ने, मैं Kirti Dahiya. कुछ कविता मेरी सुनी होंगी आपने इब ताई, कुछ और कविता लेकर आने वाली हूँ मैं आने वाले टाइम में। आपने देखा होगा कुछ सामाजिक मुद्दों पे बात करी है, Haryana की सच्ची तस्वीर पे बात करी है मैंने। पर आज न्यू सोची कि मैं के हूँ, मेरी के कहानी रही है, आज इस सिलसिले में सबके आगे बातचीत कर ली जावे। जब बात करूँ घर कुणबे की तो Haryana के सोनीपत जिले में मेरा गांव है। घर के भी भी उड़े रहे हैं, मैं नौकरी की खातिर दिल्ली में रहूँ हूँ। दो भाण हाँ हम। बहुत बार लोगों तो यह बात सुनी, घर क्या ने बहुत बार सुनी अक छोरा क्यों नहीं पैदा कर लेते, छोरी छोरियां का क्या होएगा। बेरा नहीं उस टाइम घर क्या के दिमाग में के थी अक उनने अपना फैसला ना बदला। पर आज मेरे इतनी समझ में आवे है कि कोई फर्क करके उनने पाले को ना हम, अक बेटा ने न्यू पाला करें, बेटी ने न्यू पाला करें। लोग बहुत सी बात कहा करते अक इतना पैसा क्यों लाओ हो, क्यों इतनी बढ़िया जगह पढ़ाओ हो, तावड़े से ब्याह कर दो, बाहर लकाड़ोगे, छोरी बिगड़ जाएगी। पर आज मैं महसूस करूँ हूँ जे वे सारे मौके हमारे घर क्या ने नहीं दिए होते तो आज मैं थारे आगे बैठ के या कहानी नहीं सुना रही होती। पढ़ाई लिखाई की जितना ही बात करें, शुरू में गांव में पढ़ना लिखना शुरू करा था, फिर धीरे धीरे कस्बे में गए, बाहर शहर में गए, आगे चल के बढ़िया नंबर आ गए तो दिल्ली यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेने का मौका मिल गया। कविता की शुरुआत भी मैंने उड़े तक करी। जब मैं दिल्ली यूनिवर्सिटी में गई फर्स्ट ईयर में, मैंने देखा कि बालक उड़े कुछ लिखा करते हिंदी इंग्लिश में, उर्दू भी आया करती, किसे किसे ने सुनाया करते अपनी बात। तो मैंने भी उड़े तो शुरुआत करी, पहली कविता भी जब मैं लिखी थी। उसके बाद तीन साल ऐसा माहौल रहा कि बहुत एक जोर शोर से हम लिखा करते और भाग लिया करते, डी यू के सारे कॉलेजेस में जाते और भी दिल्ली के काफ़ी कॉलेजेस में गए, मुंबई तक गए, मुंबई तक जाके सुनाया, बड़े बड़े कवि सम्मेलन में बैठ बैठ के दूसरे कवियां ने सुनने का मौका मिला। फिर दिल्ली यूनिवर्सिटी के बाद एम बी ए करी मैंने पुणे ते। उड़े भी टाइम कम मिला करता एम बी ए की वजह ते, पर मैंने कोशिश करी कि यो जो क्रम है यो टूटे को ना। करती रही मैं, कविता लिखती रही, किते किते जब भी मौका मिला सुनाती रही। उसके बाद नौकरी मिल गई बैंक में, दिल्ली में ही मैं काम करूँ हूँ। तो दिल्ली आए पाछे ही मैंने सोची कि चलो पढ़ाई लिखाई पूरी होगी, अपने पाया खड़े हो गए, ईब जो अपनी पसंद का काम है उसके कहना थोड़ा ध्यान दिया जावे। दो हज़ार तेरह तक मैंने शुरुआत करी थी लिखण की, तो उससे लेके ईब ताई दिसंबर दो हज़ार उन्नीस में मैंने शुरुआत करी कि Haryanvi में कुछ लिखूं मैं। हमारे बहुत से दोस्त इसे होया करते जो कदे कह दिया करते कि तू Haryanvi में क्यों ना ट्राई करती। मैं न्यू मजाक में टाल दिया करती कि ना यार कौन सुनेगा, Haryanvi में क्या लिखूं, एक तो लिपि नहीं है हमारी, तो इस वजह से बहुत लगा करता कि एक अपनी पहचान को ना Haryanvi की। तो STAGE प्लेटफॉर्म ते जब मैं जुड़ी, STAGE ऐप मैंने देखी, तो एक बहुत बढ़िया चीज़ लगी कि कोई काम करे है संस्कृति ने बचाण ताई, निखार के पेश करण ताई ये लोग काम करण लाग रहे हैं ना। तो आजकल के बालक न्यू सोचा है कि भाई स्कूल में हिंदी इंग्लिश बोलना है हमारा काम चल जाएगा, घर में घर के भी न्यू सोचे हैं कि उनते Haryanvi में बात ना करा। पर मैं एक बात कहना चाहूँ हूँ कि जितनी ज़्यादा लैंग्वेज, जितनी ज़्यादा भाषा बोली तुम उनने सिखाओगे, एक तो उनका ज्ञान का दायरा बढ़ेगा, दूसरा जो एक लगाव है जो अपने क्षेत्र था अपनी बोली था वो बढ़ेगा। स्कूल में बतेरे बोल रहे हैं भाई, सब बड़े होके सीख जाए अंग्रेजी बोलना, और कोई बड़ी बात ना है इसमें, पर जो अपनी बोली में स्वाद है, जो अपनी बोली तो एक पहचान बने है, वह बहुत न्यारी बने है। तो मैंने STAGE STAGE आला ने मेरे ते बात करी कि हिंदी में हमने देखी है, आपने कविता लिखी है, आप Haryanvi में ट्राई करो। मैंने सोची ठीक है शुरू करें हैं कि एक नई पहल मिली है। लिखी एक कविता लिखी, दो कविता लिखी, बढ़िया लागी। आगे जब लोगों ताई गई तो इतना आ, प्यार मिला, मतलब जो इतने चेहरे उभर के आए आगे, जिनने तारीफ करी आगे बढ़ के। और बहुत से ऐसे लोग जो पहले मेरी हिंदी कविता सुन रहे थे, बहुत से अलग अलग राज्य के लोग, अलग क्षेत्र के, अलग बोली भाषा बोलने वाले लोग, महाराष्ट्र, गुजरात, पंजाब, बहुत से बिहार, यूपी, बहुत से शहरों के लोग आके जिनने मेरी तारीफ करी, जिनने Haryanvi नहीं समझ में आया करती पर उनने एक योगदान दिखाया, उनने आके कोशिश करी कि हम समझा। जब मेरी कविता कामयाब हुई, जब बहुत से Haryana से बाहर के भी लोगों ने भी देखी, जो मैं एक Haryana की तस्वीर आगे लाना चाहूँ थी, तो इस तरह एक एक कलाकार ने बहुत सहारा मिला है आगे बढ़ने का, एक उसने बहुत हौसला मिला है। तो इस तरह Haryanvi में लिखण का सिलसिला चालू होया। जितना ही कविता लिखण के मुद्दे की बात है, बहुत से मुद्दा पे मैंने लिखा है, पर जो मेरे दिल के बहुत करीब रहे हैं वो ये है कि एक तो मेरा मानना है कि जब आप जिंदा हो तो आपकी ज़िंदगी में ज़िंदगी होनी चाहिए, मतलब आप जीमते मुर्दे की डाल आंडो हो तो कोई फ़ायदा ना है इसी ज़िंदगी का। दूसरी चीज़ एक जो मैंने पसंद है वह यह है कि आप सच्चे हो। एक Haryanvi होने के नाते यह चीज़ मेरे में रही है कि मैं जो मेरे दिल में है वो मेरे मुंह पे ज़ुबान पे रहा करे।
भीतर का जहर काट दो, जुबान पे चाहे दो बोल भूंडे भी बोल दोगे और पाछे ते जाके की की बड़ाई भी कर दोगे, वह शायद एक बड़ी बात कवाई जावेगी जो कम लोगों की समझ में आवे है। मन्ने नकाबपोश लोग, पर्दा मुंह पर ढकण वाले लोग, दो मुँहे लोग बहुत भूंडे लागा करें, ते उन ताई मैंने बहुत सी कटाक्ष में कविता भी लिखी हैं। ते ये एक दो मुद्दे हैं जो जिन पे ज़्यादातर मैंने लिखने की कोशिश करी है। STAGE ऐप पे बहुत सी इसी कविता और मेरी आने वाली हैं जिनमें मैं कई मुद्दे मैंने उठाए हैं। घर क्या की बात करी है, दादी की भी बात करी है, पिता की बात करी है, भाइयों की बात करी है, खेतां की बात करी है, किसान की, अपनी माटी की बात करी है। तो वे कहानी, वे कविता अपने घर क्या ते ज़रूर सुनावें, हमारे जो बड़े बुजुर्ग हैं उन ते ज़रूर सुनावें, जो बालक हैं जो भूले हैं हमारी संस्कृति ने उन ते ज़रूर दिखावें। और अपना प्यार अपना साथ नुआ बनाए रखो और Haryanvi बोली में हमारी गल नुआ बने रहो। धन्यवाद।